नमस्कार, आदाब, न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। Kisanandolan करनाल हिंसा के विरोध में देश भर में आंदोलन, 5 सितंबर की महापंचायत की तैयारी जोरों पर। खट्टर को भरना पड़ेगा मुआवजा, कहना है करनाल हिंसा में घायल किसानों का। अफगानिस्तान में अमेरिकी आक्रमण के बाद करीब तैंतीस हजार बच्चे मारे गए या विकलांग हुए। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में सैंतालीस हज़ार बयानवे नए मामले, 509 मरीजों की मौत। हरियाणा सरकार के किसान विरोधी और बर्बर व्यवहार की हर तरफ से कड़ी निंदा हो रही है। करनाल बार एसोसिएशन के सदस्यों ने 28 अगस्त 2021 को लघु सचिवालय में जब सीएम खट्टर एक कार्यक्रम के लिए करनाल में थे, विरोध प्रदर्शन किया और एसडीएम आयुष सिन्हा और लाठीचार्ज की घटनाओं में शामिल अन्य दोषियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की। इसके लिए उन्होंने सरकार को 2 दिन का अल्टीमेटम भी दिया है। इस बीच ऑल इंडिया लॉयर्स यूनियन ने घोषणा की है कि वह 2 सितंबर को एक विरोध प्रदर्शन आयोजित करेंगे। एआईएलयू ने कहा कि वे कल सुप्रीम कोर्ट से हरियाणा भवन तक विरोध प्रदर-, विरोध मार्च निकालेंगे। विभिन्न दलों के कई नेताओं ने हरियाणा स-, सरकार की निंदा भी की है। बिहार के गया में 25 सितंबर को भारत बंद की तैयारी के लिए एक संयुक्त किसान सम्मेलन ने किसानों के खिलाफ पुलिस द्वारा की गई करनाल हिंसा की कड़ी निंदा की। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में प्रदर्शन कर रहे किसानों के प्रति गहरी एकजुटता और करनाल की घटना के बाद के, के खिलाफ आक्रोश जताने के लिए किसानों ने अनशन शुरू कर दिया है। किसान संयुक्त मोर्चा ने कहा कि पंजाब और हरियाणा के मुख्यमंत्रियों के बीच जारी सार्वजनिक विवाद के बावजूद तथ्य ये है कि हरियाणा के लाखों किसान वर्तमान Kisanandolan का हिस्सा हैं और इस आंदोलन में हरियाणा राज्य से अब तक कई बहादुर किसान शहीद भी हुए हैं। हरियाणा के किसान, अ, अ, कृषि कानूनों के प्रतिकूल प्रभावों और एमएसपी कानून, अ, कानूनी, एमएसपी की कानूनी गारंटी के महत्व को पूरी तरह से समझते हैं। वे अपने अधिकारों के लिए संघर्ष में बढ़ चढ़ कर भागीदारी कर रहे हैं। करनाल के बस्तर टोल प्लाजा पर हुई हिंसा में बहुत से किसान जख्मी हुए और एक की मौत भी हुई थी। न्यूज़क्लिक ने मृत किसान के परिवार से और घायल किसानों से मुलाकात की। देखिए न्यूज़क्लिक की एक ग्राउंड रिपोर्ट।
हमने रोड जाम किया भी नहीं था, इतने में पुलिस ने आके जो हमारे पर लाठी एक ये लगी, एक ये लगी, एक ये टांग पर लगी, एक सिर में लगी। तो हमारे हाथ में तो कुछ था नहीं, हम तो खाली हाथ थे। मारो भाई जा मारना है और क्या करें। कुछ बाज गए आदमी, कुछ पिट गए, कुछ बस ऐसे हो गया।
एक शहीद भी हुआ किसान हमारा, सैंतालीस साल का लड़का था जी, यंग लड़का, सैंतालीस साल को इतनी लाठियां पड़ी उसको, और रात को डेथ ही होगी बेचारे की उसकी।
एक हमारा हाँ, वो मर गया, खत्म हो गया।
28 अगस्त को बीजेपी सरकार के करनाल में हो रहे एक राजनीतिक कार्यक्रम के खिलाफ विरोध करते किसानों पर हरियाणा पुलिस ने बेरहमी से लाठीचार्ज किया। यह घटना करनाल के बस्तारा टोल प्लाजे पर हुई। किसानों का विरोध प्रदर्शन हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के खिलाफ था। किसानों का मानना है कि यह हिंसा एसडीएम आयुष सिन्हा के कहने पर की गई थी, जिन्होंने पुलिस को किसानों का सिर तोड़ देने का आदेश दिया। इस घटना में बहुत से किसान जख्मी हुए और एक किसान सुशील काजल ने अपनी जान गंवा दी। न्यूज़ क्लिक ने विरोध प्रदर्शन दौरान जख्मी हुए किसान और सुशील के परिवार वालों से मुलाकात की।
मेरा भतीजा सुशील वो दिल्ली आंदोलन से जुड़े हुआ था जी। दिल्ली भी आंदोलन में काफ़ी गया हो और उधर से टोल प्लाजा पर, बस्ताड़ा टोल प्लाजा पर चल रहा है और डेली जाता था जी। डेली एक दिन ही मिस नहीं गया उसके, जिस दिन नहीं गया। वहाँ लंगर की सेवा भी उसने करी है खूब, मतलब आगे रहा जी, खूब बढ़ चढ़ कर जी। और जिस दिन वो ये कांड हुआ जी, उस दिन वो तड़की घर से साढ़े दस बजे साढ़े नौ के करीब निकल गया था जी। और हम घर थे जी, तो हमने मैसेज मिला कि भाई वहाँ लठबाज गया, व्हाट्सएप पर आया जी, मतलब वहाँ लाठीचार्ज हो गया। तो फिर हम मैं भी गया जी वहाँ, हम भी गए हैं जी वहाँ। अच्छा वो मैं गया तो मैं बोला चाचा मेरा तो लाठी चुखी लग ली, ठीक है जी, मैं तू दूर रहो, मतलब तुम्हारे पीछे रहो, माँ जी देखी जाओ जो भी होगा। लाठी चार्ज होने के बाद उसको जीरी में घेर के जी बूंदी तरह पिटिया जी खूब, उसके गुद्दी में ऐसे मतलब गोले, मतलब अच्छा पूरी तसल्ली करी जी उसकी, ठीक है ना। तो उसके बाद फिर वो शाम को घर आ गया जी। शाम को घर आने के बाद वो लौट गया जी, अंदर मतलब मेरे बस का कुछ नहीं रहा, ना मैं रोटी खांदा ना मैं कुछ पींदा। फिर यहाँ उसका लड़का था जी, उसने एक पेन किलर का वो पड़ा था, उसको दे दिया। तड़के उठा जो खत्म होया पास।
लाठी ऐसे ऐसे करके मारी गई है जो प्रॉपर एक जगह पे चोट करती है, और चार चार पांच पांच आदमियों ने मारी है। अब उनकी छाती में मारी है कि कमर में मारी कि सिर में, वो लंबी लाठी नहीं मारी मैडम, जो ऐसे टारगेट करके फिक्स जगह पे एक जगह उस तरह से मारी गई है मैडम लाठियाँ। उससे उसकी हड्डी टूटी कि दिल पे चोट आई कि सिर पे आई, और काफ़ी मारी गई हैं। ऐसी बात नहीं कि एक, एक आदमी को वहाँ चार चार पाँच पाँच ने मारा है, बीच में पकड़ते चार पांच को टारगेट, एक आदमी को टारगेट किया चार पांच तरफ से, तब उसको बीच में लेके मारते थे। और ऐसे लंबी लाठी में इतनी जल्दी कौन मरने वाला था मैडम। और अब कह रहे कि वो हार्ट अटैक था। हार्ट अटैक किसी ने बताया मैडम जी उनको? कोई किसी ने पूछा नहीं उनसे आज तक।
प्रशासन से किसी ने पूछा कि हार्ट अटैक था उसको, पुराना कोई रिकॉर्ड है नहीं, हमने उनको बताया नहीं है, तो कैसे पता लग गया उनको? वो अपना पल्ला झाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, सीधी सीधी ये बात है।
कि ये स्पेशल हमारे साथ तो हुआ नहीं है पहले, मतलब आपको भी पता है 600 से ऊपर किसान शहीद हो चुके हैं। हम तो बस यही बोलना चाहेंगे कि कुछ ऐसा करे सरकार कि भाई जो ये शहादतें दी जा रही हैं ये बंद हो जाएं और जो वो चाह रहे हैं वो कंप्लीट हो जाए काम और वो आसानी से मतलब अपने परिवारों को संभाल सकें।
किसान संयुक्त मोर्चे का ऐलान है कि कहीं भी बीजेपी वाले हैं जो वो कहीं भी आए तो जब तक काले कानून रद्द नहीं हो स-, हो जाते तब तक हम उन्हें कोई भी मीटिंग नहीं करने देंगे। वहाँ पे प्रशासन ने जब ये बुजुर्गों पे लाठीचार्ज कर रहे थे तो हम नीचे बैठे हुए थे, तो मैं एक दिन ऊपर ले, लेटा तो मेरे दमाला था, दमाले पे जब उन्होंने डंडे मारे हैं तो मेरे सिर में चोट नहीं आई, लेकिन जब उन्होंने साइड का डंडा मारा तो मेरी ये आँख की जो है ये हड्डी जो है ये टेढ़ी हो चुकी है और आँख से इससे कुछ भी नज़र नहीं आता है, अभी तक कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। और बाकी ये जब मैंने ये बाजू रखी है ये मेरे हाथों पे है, ये है, ये मेरे शोल्डर पे है, ये मेरी यहाँ पे जूते मारे हैं गुप्त अंगों में।
मैडम हमारे साथ न्याय होना चाहिए। हमारा भाई है, उसी से घर चलता था, अब उसके पास कैसे घर चलेगा? डेढ़ एकड़ का ज़मींदार है मैडम, और उसमें वो पूरा साल मेहनत करके लाख रुपए कमाता था, अब तो वो नहीं है, तो अब तो वो भी नहीं रहा। तो हमारे साथ न्याय होना चाहिए, लड़के को नौकरी मिलनी चाहिए। और ये सारी जो हुआ है सरकार जिम्मेदार है इसकी।
एफ आई आर दर्ज होनी चाहिए तीन सौ सात की, तीन सौ दो की। हमारा गाँव का लड़का गुजर गया इस हादसे में और बाकी भाई चोट ला रही इंदिरा जी में तो पच्चीस पच्चीस टांके रहे सिर में। हम तो चाहो अभी सरदार जी पर, सचो साहब पर भी, एस डी एम साहब पर भी तीन सौ दो और तीन सौ सात का मुकदमा दर्ज होना चाहिए और मुकदमा दर्ज करवाओगे हम, चाहे हाईकोर्ट जाना पड़ो, हम इनको छोड़ते भी नहीं है। अगर या तुम्हारी ये बात बच्चा का इनको मुआवजा दे दे तो बच्चा गुजरे को पच्चीस लाख का मुआवजा, जिनका चोट लगी उनको दो दो लाख रुपए का मुआवजा दो, गाड़ियाँ तोड़े उनका मुआवजा दो, वो जो बच्चा गुजरा उसके बच्चे को सरकारी नौकरी दो। अगर नहीं मानने का तो फिर सात तारीख ना हम अपने खुद हम पहुंचेंगे उसके पास सचिवालय में, उसने देख लेगा हमने क्या कुछ करेगा, उसने चलवा लिया गोली, उसने गोली चलवानी है हमने। किसान तो अपने बड़े शांतिप्रिय तरीके से बैठा और अपनी मांग मांग रहा, वो मर्जी है सरकार की कब देगी कब ना देगी। जब तक सरकार नहीं मांग मांगेगी जब तक हम उठते भी नहीं है। चाहे लठ बजाओ, चाहे गोली चलाओ, चाहे आंसू गैस चलाओ, चाहे वाटर कैनन चलाओ, कुछ भी चलाओ, उनकी मर्जी है।
क्योंकि दो दशक लंबा चला अमेरिका का नेतृत्व में अफगानिस्तान पर नेटो का आक्रमण 31 अगस्त को समाप्त हो गया है। ऐसे में Savethechildren ने एक प्रेस रिलीज में दावा किया है, किया है कि इस युद्ध में 2005 से देश में करीब 32,945 बच्चे मारे गए हैं या विकलांग हो गए हैं। इसमें यह भी दावा किया गया है कि पिछले दो दशकों में अफगानिस्तान में मारे गए बच्चों की वास्तविक संख्या इस आंकड़े से काफ़ी अधिक होगी, क्योंकि इसमें उन अफगानी बच्चों को शामिल नहीं किया गया है जो भूख, गरीबी और युद्ध के कारण हुई बीमारियों और शासन की विफलता के कारण मारे गए हैं। Savethechildren के अनुसार देश में हर पाँच घंटे में एक बच्चा मारा जाता है या विकलांग हो जाता है और देश में हर सोलह में से एक बच्चा पाँच साल की उम्र से पहले ही मर जाता है।
देश में आतंकवादियों के खिलाफ तथाकथित लड़ाई में अमेरिकी नेतृत्व वाली सेना ने अंधाधुंध हवाई शक्ति का इस्तेमाल किया था। अक्सर इन हवाई हमलों में और बम विस्फोटों में निर्दोष नागरिक मारे गए हैं, क्योंकि उनके घरों और नागरिक क्षेत्रों और बुनियादी ढांचों पर हमला किया गया है। नागरिक क्षेत्रों में आतंकवादी समूहों द्वारा किए गए अंधाधुंध हमलों में भी हज़ारों मौतें हुई। विभिन्न अनुमानों के अनुसार दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार एक से और 2021 के बीच में पचास हज़ार से एक लाख अफगानी नागरिक मारे गए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 2 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के सैंतालीस हज़ार बयानवे नए मामले दर्ज किए गए हैं और 500 से ज़्यादा यानी 509 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें से महाराष्ट्र में 24 घंटों में एक सौ तिरासी मौतें, केरल में एक सौ तिहत्तर और उड़ीसा में तिरपन मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यासी मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में ग्यारह हज़ार चार सौ दो मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर अब तीन करोड़ अट्ठाईस लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ सैंतीस हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख उनतालीस हज़ार पाँच सौ उनतीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव चार आठ फीसदी यानी तीन करोड़ बीस लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ पच्चीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव एक नौ फीसदी यानी तीन लाख नवासी हज़ार पाँच सौ तिरासी हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार कोरोना वैक्सीन की अब तक छियासठ करोड़ तीस लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से जिनमें से अब तक इक्यासी लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।